जय माता दी सभी को। आज का हमारा टॉपिक है वे टू wellness के बारे में, क्योंकि हम बड़ी बारी बात करते हैं इलनेस wellness illness wellness और हम जो wellness कोचेज हैं उनका क्या रोल रहता है उसी के बारे में थोड़ा सा आज मैं आप सबके साथ शेयर करूँगी। हमारी ऐसी जब अनहेल्दी कंडीशन हो जाती है, चाहे वो हमारी बॉडी की हो या हमारे माइंड की हो, तो उसे हम इलनेस कहते हैं। और जब हम ऐसी चीजें कोई प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर देते हैं, ऐसी हैबिट्स इनकलकेट करना स्टार्ट कर देते हैं अपने आप में कि हमारी physical मेंटल हेल्थ जो है बेस्ट लेवल पे पहुँचे, अच्छी हो जाए, उसको हम wellness कहते हैं। और ये <clears throat> wellness अभी का ही कोई टर्मिनोलॉजी नहीं है, ये एंशिएंट रूट्स में है, हमारी एंशिएंट सिविलाइजेशन में है, जिसको हम पुरानी हमारी अगर हम देखें आ, हमारे ग्रंथों में भी इसके बारे में है, कहा गया है। अब ऐसे कौन-कौन से साइंस हैं जो हमें बताते हैं कि हम बीमारी की तरफ जा रहे हैं, हमें बॉडीज में एक होना शुरू हो जाए। हम कई बार कहते हैं कि तो मौसम के साथ है, ऐसे ही हो रहा है, हमारा अचानक वेट बढ़ जाए या अचानक कम हो जाए, तो हम कई बार कहते हैं कि हमने वर्कआउट नहीं छोड़ दिया ना, दो तीन महीने से नहीं कर रहे हैं, ऐसा इस कारण हो रहा है। हम अपने ही एक्सक्यूजेस बनाते रहते हैं, कभी भूख बढ़ जाती है, कभी भूख नहीं लगती है, हमें अपने आप में वीकनेस फील होना शुरू हो जाती है, सीढ़ियां चढ़े तो सांस फूलना शुरू हो जाती है, कभी हल्का सा कुछ ऐसा खा ले तो वॉमिटिंग्स ये होना शुरू हो जाता है कि हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम अगर हमारा स्ट्रांग नहीं है तो हमें वॉमिटिंग्स, खाने में मुश्किल होना होनी शुरू हो जाती है। हमारा एक्सक्रीटरी सिस्टम अगर अच्छा नहीं है तो हमें स्वेलिंग होना शुरू हो जाती है एंकल्स, लेग्स में, हमारी स्किन की डिस्कलरेशन भी उसी से स्टार्ट हो जाती है, हमारे मूड स्विंग्स होना शुरू हो जाते हैं, अनयूजुअल बिहेवियर होना हमारा स्टार्ट हो जाता है, और हमें सोच और हर चीज की प्रॉब्लम को सोल्यूशन निकालने में भी हम बहुत ज्यादा कंफ्यूज होना स्टार्ट हो जाते हैं। अगर ऐसे साइंस दिखना शुरू हो जाए तो जरूरी नहीं कोई बड़ी बीमारी, लेकिन हम एक इलनेस की तरफ जा रहे हैं जो आगे किसी भी तरह का शेप ले सकते हैं। अब अगर इस इलनेस और wellness में देखें तो इसमें सच्ची में एक छोटा सा डिफरेंस है। और ये मैंने अब कोई ऐसी बात करते करते टॉपिक में यहीं पे सुना था इलनेस wellness, तो मैंने जब देखा इसमें तो आई और वी का ही डिफरेंस है। और जब मैंने नेट में सर्च किया तो इसके लिए तो बहुत लोगों ने कहा हुआ है, लेकिन मैंने पहले नेट में नहीं देखा था, ये मेरे माइंड में ही आया था कि इसमें सिर्फ एक अल्फाबेट का डिफरेंस है, that is I and we, मैं और हम। सिर्फ इतना सा फर्क अगर हम समझ गए ना मैं और हम का, तो हम कभी बीमार नहीं होंगे, हम कभी बीमार नहीं होंगे। मैं बीमार हो सकती हूँ लेकिन हम कभी बीमार नहीं होंगे। टाइप्स ऑफ wellness बहुत तरह की हैं, लेकिन मैं सिर्फ physical, मेंटल, सोशल हेल्थ के ऊपर ही स्ट्रेस करूंगी। अगर हम इलनेस की तरफ कैसे जाते हैं, वो भी मैं और हम के ऊपर लेके ही। फिजिकली हेल्थ हमारी कैसे बिगड़ती है, जब हम खाना कम खाएं या हम खाना ज्यादा खा जाएं, वो भी अपने स्वाद के लिए, या हम किस बच्चों को देखते हुए अपने लिए चपाती कम बनाएं तो मैं अंडरवेट हो जाऊंगी कम खाना खा के। और अगर वही मैंने अपने बच्चों मतलब कोई स्वाद चीज लगी है, तो कई बार हम होटल में जाते हैं ना, या हम जैसे कई बारी कल भी एक बात हो रही थी कि हम खाना वहां आ गए थे training पे, तो कई वो होता है ना कि हमने यहाँ पे भी आके अपने आप को लिमिटेड ही खाना खाना है। आप कहीं पे भी गए हो, हम उतना ही माइंड सेटअप बन गया कि हमने कम ही खाना खाना है। तो ओवर ईटिंग करके हम फैटी नहीं होना चाहते। अब हमने ये सीख लिया है, हम है ना, हम सबने खाना खाना है। और अगर हम बैलेंस डाइट लेते हैं, हम के बारे में सोचते हैं, तो हम फिजिकली फिट रहते हैं। मेंटली अगर हम अपने बारे में सोचते हैं, ये मेरे साथ ही क्यों हो रहा है, ये मेरे को ही क्यों हो रहा है, इसके लिए अगर मैं ही या कोई एक प्रॉब्लम हो जाए इसके लिए मैं ही जिम्मेवार हूँ, ये सारा कसूर मेरा ही है, शायद मेरी वजह से ही ऐसा हुआ। मैं अगर आ जाए तो अगेन हम इलनेस की तरफ जा रहे हैं, हमारी मेंटल हेल्थ बहुत ज्यादा बिगड़ जाती है। लेकिन जब हम मेडिटेशन स्टार्ट करते हैं, जब हम अपने आप को इस आत्मा को परमात्मा के साथ मिलाते हैं, हम दो हो जाते हैं, हम हो जाते हैं, अगेन हमारी मेंटल हेल्थ अच्छी हो जाती है। वहीं हम सोशली अगर हम कहें, अगर हमारी physical health मेंटली हम अगर अनहेल्दी होंगे तो हम आइसोलेटेड रहेंगे, या मोस्टली जो इन्फ्लुएंस लोग होते हैं वो आइसोलेटेड भी रहते हैं। और जब हम वन प्लस वन आ जाते हैं, एक और एक ग्यारह हैप्पीनेस प्रोग्राम जो हमारा यहाँ पे हमेशा चलता रहता है। ये बात होगी इलनेस और wellness के बारे में। अब आते हैं इलनेस और wellness कोचेस के रोल के बारे में। इलनेस को जो ठीक करते हैं, जो हमारी बीमारियों को ठीक करते हैं, चाहे वो फिजिकली कोई भी हो, गैस्ट्रो कोई भी प्रॉब्लम हो, तो वो हमारे इलनेस कोचेस डॉक्टर्स आ जाते हैं जो स्पेशलाइज्ड स्टडीज करते हैं उनके बारे में। तो हम wellness कोचेस अपने सेल्फ एक्सपीरियंस पे बात करते हैं। इलनेस कोचेस हमारी हर प्रॉब्लम के लिए आइसोलेटेड होंगे। अगर हमें मेंटल कोई प्रॉब्लम होगी साइकेट्रिस्ट के पास जाना पड़ेगा, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम होगी गैस्ट्रो स्पेशलिस्ट के पास जाना पड़ेगा, हार्ट की होगी हार्ट स्पेशलिस्ट के पास जाना पड़ेगा। लेकिन यहाँ wellness कोचेस के पास आप कोई भी प्रॉब्लम लेकर आए हैं, आपको कोई भी हल्का सा भी कोई इलनेस सिम्टम है, वो आपको हर चीज से बाहर निकालेंगे। इलनेस कोचेस के पास जाएँगे हम, कंसल्टेशन फ्री भी फी भी देनी पड़ती है, पैसे देते हैं, उनको चेकअप कराते हैं, देन आते हैं। और हमारे wellness कोचेस लोगों की हेल्प करने के लिए, अवेयरनेस फैलाने के लिए फ्री बॉडी चेकअप्स कर रहे हैं। इलनेस कोचेस से हम कोई किंतु परंतु कोई डाउट्स नहीं पूछते हैं, लेकिन हमारे पास wellness कोचेस के पास बहुत सारे क्वेश्चंस होते हैं, बहुत सारे डाउट्स होते हैं, ये चीज क्या है, कैसे है, ये इससे ये तो नहीं होगा, इसका ये इफेक्ट तो नहीं है। हम इलनेस कोचेस से कभी नहीं पूछते कि सर आपने मुझे ये हार्ट की मेडिसिन दी है, आपने कभी इसको ट्राई किया है, आपने ये हार्ट की मेडिसिन खाई है, या आपने ये गैस्ट्रो की ली है चीज, नहीं पूछते हैं। लेकिन wellness कोचेस अपने सेल्फ एक्सपीरियंस पे बताते हैं। जितने भी यहाँ कोचेस हैं उन्होंने न्यूट्रिशन पहले यूज किया है, अपने आप को फिट किया है, then वो आपको गाइड कर पा रहे हैं। अनलेस अनटिल कि उनका अपना एक्सपीरियंस नहीं है, वो आपको गाइड प्रॉपरली नहीं कर पाएँगे। तो वो ही अपना एक्सपीरियंस और टाइम के साथ जितना जितना जिनको टाइम हुआ उनका उतना उतना ही ग्रेट एक्सपीरियंस है। तो वो आपको अपना एक्सपीरियंस, अपने साथ किए हुए ठीक लोगों का एक्सपीरियंस, अपने सीनियर्स का एक्सपीरियंस, पूरी एक चेन का एक्सपीरियंस है आपको कॉन्फिडेंस से आपको बताते हैं।
और आपको उसी से हेल्थ, वेल्थ और ब्लेसिंग्स भी दिलवाते हैं जो हमें इलनेस कोचेस से नहीं मिल सकती है। अब इसको हम कैसे अटेन कर सकते हैं? ये कुछ टेस्टेड इफेक्टिव वेज हैं जो आपको बता, आपकी वेलबींग को इम्प्रूव करने में हेल्प कर सकते हैं। जब हम बैलेंस डाइट लेते हैं, जो सबसे पहले मैंने डिस्कस किया कि हमारी डाइट एक बैलेंस होनी चाहिए। हमारा वेट जो है it should be ideal weight, जिसमें फैट और मसल मास का परसेंटेज इक्वल होना चाहिए। ये नहीं है कि आप स्केल पे खड़े हैं तो आपका वेट ठीक आ रहा है, आप बोले मैं आइडल वेट पे हूँ और internal mass strength, muscle strength आपकी कम हो। हमारा मसल स्ट्रेंथ और हमारा फैट जो प्रपोर्शन है वो बराबर होना चाहिए। हमें प्रॉपर स्लीप लेनी चाहिए, छह से आठ घंटे की रोज हमें नींद लेनी चाहिए। हमें अपनी बॉडी को एक्सपोज करना चाहिए सनलाइट को भी, क्योंकि विटामिन डी जो हमारी कैल्शियम एब्जॉर्प्शन के लिए बहुत जरूरी है वो हमें फ्री सनलाइट से मिलता है। हमें स्ट्रेस को अवॉइड करना चाहिए, अगर नहीं कर सकते तो हमें स्ट्रेस के साथ, हैप्पीनेस के साथ, स्माइल के साथ डील करना आना चाहिए। हमें एक्सरसाइज डेली करनी चाहिए, कम से कम आधा घंटे से एक घंटा पूरे दिन में हमें अपने आप को देना चाहिए। हमें बुरी आदतें स्मोकिंग, अल्कोहल से अपने आप को पीछे रखना चाहिए। हमें एज मच एज जितना हम हो सके सोशल हो, जितना हम लोगों से मिलेंगे, गैदरिंग लोगों से करेंगे, उतना ही हम हैप्पी रहेंगे। और हमें न्यू न्यू हॉबीज को इन्वेंट करना चाहिए जिससे हमारा माइंड अलग चीजों पे लगा रहे, उसको कोई वो आ, कोई नेगेटिव विचार आने का वो मिले ही ना। और इसका क्या है कॉम्बो पैक हमारा मॉर्निंग और इवनिंग सेशन, स्पिरिचुअल वीडियो हमारी मेंटल हेल्थ के लिए अच्छी है। उसके बाद हम कई बार क्वेश्चन आंसर भी मैम पूछ लेते हैं कि आपने ध्यान से सुनी कि नहीं सुनी, वो हमारी मेंटल कैपेसिटी और जो होता है ना रीजनिंग थिंकिंग को भी बढ़ाता है। फिर हमारी a fresh selfie, social gathering, last में शेक सेल्फी, डांस मस्ती, वर्कआउट, ये सब कॉम्बो पैक हमें मिलता है। और मेरा सबसे प्यारा पार्ट जो लास्ट में ग्रेटिट्यूड और स्पिरिचुअल वीडियो, दोनों ही बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, क्योंकि जब हम ग्रेटिट्यूड करते हैं तो हमें नहीं पता कि हमें कौन कौन सी ब्लेसिंग्स हमें भी मिल रही हैं। हम किसी का thank you कर रहे हैं, कितने लोग हमारा भी कर रहे हैं मन मन में। तो ये जो ग्रेटिट्यूड पार्ट है ना, हमेशा हमारे अंदर होना चाहिए। तो ये जो लाइन्स है ना, ये ग्रेटिट्यूड पार्ट से याद आ गई, नीवा हो के चल की नीवियां नू रब मिलदा। तो ये मेरा अपना पर्सनल रिजल्ट है। मैंने अपना 18 केजी फैट लॉस किया है, लेकिन मैं स्पिरिचुअली भी पहले भी मैं नहीं कहूंगी कि ऐसे पूजा पाठ नहीं करती थी, लेकिन स्ट्रेस बहुत लेती थी। तो वो जो स्ट्रेस था ना, वो मेरी मेंटल हेल्थ को बहुत ज्यादा इम्पैक्ट कर रहा था। तो ये यहाँ आके मेरी उन चीजों में भी बहुत इम्प्रूवमेंट हुआ है। Thank you so much ma'am, thank you.